हेलो दोस्तो एक बार फिर डिश न्यूज चैनल पर आप सभी का स्वागत है आप सभी के लिए एक गुड न्यूज लेकर आया हूँ जिसका आप काफी लंबे समय से इंतिजार कर रहे थे देखिए इंसेट 4A आपने सेटलाइट का नाम सुना होगा जो सी बैंड के बारे में जानते हैं सी बैंड के सेटलाइट की इंफोमिशन रखते हैं वह सभी इंसेट 4A जो की 83 डिग्री डिरेक्शन में मिलता था उसके बारे में काफी अच्छी तरह जानते थे उस समय की बात है जब इंसेट 4A एक सेटलाइट हमें 83 डिग्री डिरेक्शन में मिलता जिसको हम 4 चार फीट पर भी असानी से देख सकते थे काफी अच्छा सिगनल इंसेट 4A सेटलाइट का रहता था लेकिन जब से इंसेट 4A में प्रेशानी आई यानि वह डिश्ट्रोई कर दिया गया तभी से सिगनल में भी काफी कमी देखने को मिली इसकी वज़े से जिसने 4 फीट एंटिना भी परचेज किया हुआ था उसको भी कभी कभी कुछ चैनल देखने को नहीं मिलते थे लेकिन आज की डेट की बात करें तो जीशेट 30 सेटलाइट 83 डिग्री डारेक्शन में हमें मिलता है साधी साथ जीशेट 10 भी है दोनों सेटलाइट एक ही डिग्री अफ़ा हुआ है जहां 8 फीट पर भी सिगनल नहीं मिल रहे थे अब 6 फीट एंटिना पर भी 290 चैनल के आसपास आपको चैनल मिल जाएंगे जिन में free to air चैनल की बात करें तो यहां पर हम आपको free to air चैनल टोटल कितने मिलते हैं वो भी दिखाएंगे फिलहाल जो चैनल लिस को देख सकते हैं कौन-कौन से चैनल हमें इस सेटलाइट पर मिलते हैं काफी अच्छा इंडियन सेटलाइट है यह जहां पर आपको हर लेंग्वेज के चैनल मिलेंगे free to air जो भी चैनल अवेलेबल है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा वैसे अगर आपके पास 6 फी हमें मिल चुके हैं 312 या 314 कुछ इस परकार आपको चैनल मिलेंगे मेरी 8 फीट से 9 फीट का एंटिना मान लीजिए तो यहां पर हमें इसने चैनल मिल चुके हैं जिन में अगर free to air की बात करें तो मैं यहां free to air निकाल देता हूँ अलग-अलग कर देता हूँ अब total free to air चै लाएंगे फीड चैनल की जैसे की यहां पर आप देख सकते हैं डीडी न्यूज फीड एसबी है डीडी फीड है इसी परकार कुछ फीड चैनल कुछ टेस्टिंग मोड पर तो इनकी total strength 240 है 240 टोटल चैनल से देखने को मिलेंगे free to air तो अगर आपके पास 4-6 फीट इंटिना है ट्राइ कीजिए आपके कितने चैनल से आए हैं नीचे कमेंट करके हमें भी बताएं और बाकी लोगों को भी तो आज की वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर जुरू कीजिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं किसी को नए वीडियो में तब तक धन्यवाद